हाथ कितने ही सब्ता वित्या हैं मैंने आपकी परंपराओं को करीब से देखा भी है उसे जीया भी है और इनसे बहुत कुछ सीखा भी है गुजरात में भी उमर गाम सेंबा जी तक गुजरात की पूरी पूर्वी पट्टी उस आदिवासी पट्टे में जीवन के अत्यनत महत्वप्ण बर्ष मेरे आदिवासी भाई बैनों के सेवा में लगाने का मुझे सवभागी मिला था आदिवासी जीवन शैली ने मुझे देश के बारे में हमारी परंपराओं के बारे में हमारी विरासत के बारे में बहुत कुछ सिखाया है इसलिए जब मैं आपके बीच आता हूँ तो एक अलगली तरह का अपनत्व मुझे फील होता है आपके बीच अपनों से जुड़ने का एसास होता है साथियों आदिवासी समाज को लेकर आदेश जिस गवरव के साथ आगे बढ़ रहा है वैसा पहले कभी नहीं हुआ है मैं जब विदेशी राष्टा देख्षों से मिलता हूँ और उन्हें उपहार देता हूँ तो मेरी कोशिस होती है कि उसमें कुछ न कुछ तो मेरे आदिवासी भाई बहनों द्वारा बनाए गए कुछ न कुछ उपहार होने चाहिए आज भारत पूरी दुनिया के बड़े-बड़े मंचों पर जाता है तो आदिवासी परंपरा को अपनी विरासत और गवरों के रुप में प्रस्तूत करता है आज भारत विश्व को ये बताता है कि क्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग ऐसे जो ग्लोबल चैलेंजिज है न अगर उसका समाधान आपको चाहिए आएए मेरे आदिवासी परंपराओं की जीवन सहली देख लीजिए आपको रास्ता मिल जाएगा आज जब सस्टेनेबल डिवलप्मेंट की बात होती है हम गर्व से कह सकते हैं कि दुनिया को हमारे आदिवासी समाज से बहुत कुछ सिखने की जरौत है हम कैसे पैड़ों से जंगलों से नदियों से पहडों से हमारी पीडियों का रिष्टा जोड सकते हैं हम कैसे प्रकृती से समसाधन लेकर भी उसे समरक्षित करते हैं उसका समवर्ण करते हैं इसकी प्रेड़ा हमारे आदिवासी भाई बैन हमें लगातार देते रहते हैं और यही बात आज भारत पूरे विश्व को बता रहा है साथियों आज भारत के पारंपरिक और खास कर जन जातिय समाध द्वारा बनाए जाने वाले प्रोडस की डिमान लगातार बढ़ रही है आज पुर्वत्तर के प्रोडक्स विदेशों तक में एक्सपोर्ट हो रहे है आज बैम्बू से बने उत्पादों के गिलोग पुरियता में तेजी से वृद्धी हो रही है आपको याद होगा पहले की सरकार के समय बैम्बू को काटने और उसके इस्तमाल पर कानूनी प्रतिबन लगे हुए थे हम बैम्बू को गास की केटेगरी में ले आए और उस पर सारे जो प्रतिबन लगे थे उसको हमने हटा दिया इससे बैम्बू प्रोडक्स अब एक बड़ी इंडुस्ट्री का हिस्सा बन रहे है ट्राइबल प्रोडक्स जादा से जादा बाजार तक आएं इनकी पहचान बड़े इनकी डिमान बड़े सरकार इस दिशा में लगा भी लगातार काम कर रही है वन धन मिशन का उदारन हमारे सामने है देश के अलग-अलग राज्यों में तीन हजार से जादा वन धन विकास केंदर स्थापित किये गए हैं 2014 से पहले ऐसे बहुत कम लगुवन उत्पाद होते थे जो MSP के दाइरे में आते थे अब ये संख्या बढ़कर साथ गुना हो गई हैं अब ऐसे करीब 90 लगुवन उत्पाद है जिन पर सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP दे रही है 50 हजार से जादा वनधन स्वयम सहायता समोत के जरिए लाखों जन जातिये लोगों को इसका अलाब हो रहा है देश में जो स्वयम सहायता समोत का एक बड़ा नेटवर्क तैयार हो रहा है उसका भी फाइदा आदिवासी समाज को हुआ है 80 लाख से जादा स्वयम सहायता समो सेल्प हेल्प ग्रूप्स इस समय अलग अलग राज्यों में काम कर रहे हैं इन समों में सवा करोर से जादा ट्राइबल मेंबर्स है उसमें भी हमारी माताए बेहने हैं इसका भी बड़ा लाब आदिवासी महलाओं को मिल रहा है भाई और भहनों आज सरकार का जोर जन जातिये आर्ट्स को प्रमोट करने जन जातिये युवाओं के स्कील को बढ़ाने पर भी है इस बार के बजेट में पारम पारिक कारीगरों के लिए पी एम विश्व कर्मा योजना शुरू करने की गोश्णा भी की गई है पी एम विश्व कर्मा के तहर आपको आर्थिक सहायता दी जाएगी स्कील ट्रेलिंग दी जाएगी अपने प्रोड़क की मार्केटिंग के लिए सपोर्ट किया जाएगा इसका बहुत बड़ा लाब हमारी युवाओं पीडी को हने वाला है और साथियों ये प्रयास केवल कुछ एक शेत्रों तक सिमित नहीं है हमारे देश में सेंकड़ो आदिवासी समुदाए है उनकी कितनी ही परंपराएं और हुनर ऐसे हैं जिन में असीम संभावनाय चिपी है इसलिए देश में नए जनजातिये शोद संस्तान भी खोले जा रहे हैं इन प्रयासों से ट्राइबल युवाओं के लिए अपने ही शेत्रों में नए आउसर बन रहे हैं साथियों जब मैं 20 साल पहले गुजरात का मुख्यमंत्री बना था तो मैंने वहाँ एक बात नोट की थी वहाँ आदिवासी बेल्ट में जो भी स्कूल थे इतना बड़ा आदिवासी समुदा था लेकिन पिछली सरकारों को आदिवासी खेत्रों में साइंस ट्रीम की स्कूले बनाने में प्रात्मिक्ता नहीं थी अब सोचिए जब आदिवासी बच्चा साइंस ही नहीं पड़ेगा तो डॉक्टर इंजिनियर कैसे बनता इस चुनवती का समाधान हमने उस पूरे बेल्ट में आदिवासी खेत्र के स्कूलों में साइंस की पढ़ाई का इंतिजाम करके किया आदिवासी बच्चे देश के किसी भी कौने में हो उनकी सिक्षा उनका भविश्य ये मेरी प्रात्विक्ता है आज देश में एक लव्य मोडल आदिवासी विद्यालेव के संख्या में पांच गुना की वृद्धी हुई है 2004 से 2014 के बीच दस वर्षों में केवल 91 लव्य आदिवासी स्कूल खुले थे लेकिन 2014 से 2022 तक इन आठ वर्षों में पांच सो से जादा एक लव्य स्कूल स्विक्रुत हुए है बर्तमान में इन में चार सो से जादा स्कूलों में पढ़ाई शुरू भी हो चुकी है एक लाग से जादा जन जातिये छात्र छात्राएं इन नए स्कूलों में पढ़ाई भी करने लगे हैं इस साल के बजेट में ऐसे स्कूलों में करीब करीब 40,000 से भी ज़्यादा सिक्षकों और कर्मुचारियों को बढ़ती की भी गोषना की गई है अनुसुचित जनजाती के युवाओं को मिलने वाली स्कूलर्शिप में भी दो गुने से ज़्यादा की बढ़ोतरी की गई है इसका लाप 30,000,000 विद्यार्दियों को मिल रहा है साथियों आदिवासी युवाओं को भाषा की बाधा के कारण बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता था लेकिन नई राष्ट्रिय शिक्षा नीति में मात्रु भाषा में पढ़ाई के विकल को भी खोल दिये गए है अब हमारे आदिवासी बच्चे आदिवासी हुआ अपनी भाषा में पढ़ सकेंगे आगे बढ़ सकेंगे साथियों देश जब आखरी पाइदान पर खड़े व्यक्ति को अपनी प्रात्मिक्ता देता है तो प्रगति के रास्ते अपने आप खुल जाते हैं हमारी सरकार वंचीतों को वरियता वंचीतों को वरियता यही मंत्र को लेकर देश विकास के लिए नए आयाम छू रहा है सरकार जिन आकांची जिला आकांची ब्लॉक को विक्सित करने का प्यान चला रही है उसमें ज्यादातर आदिवासी बहुले इलाके हैं इस साल के बजेट में अनुसुचित जनजातियों के लिए दिया जाने वाला बजेट भी 2014 के तुलना में पांच गुना बढ़ा दिया गया है आदिवासिक शेत्रों में बहतर आदुनिक इंफ्रास्टेक्टर बनाये जा रहा है आदुनिक कनेक्टिविटी भढ़ने से परियतन और आयके आउसर भी बढ़ रहे हैं देश के हजारों गाउं जो कभी वामपन थी उग्रवाद से प्रभाविच थे उन्हें अब फोर्जी कनेक्टिविटी से जोड़ा जा रहा है यानि जो युवार अलग थलग होने के कारण अलगाववाद के जाल में फच जाते से वो अब इंटरनेट और इंफ्रा के जरिये मुख्यधारा से कनेक्ट हो रहे हैं ये सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास इसकी वो मुख्यधारा है जो दूर सुदूर देश के हर नागरिक तब कहुंच रही है ये आदी और आदुनिक्ता के संग्यम की वो आहट है जिस पर नए भारत की बुलन इमारत खड़ी होगी है साथियों, बीते आठ नव वर्षों में आदिवासी समाज की यात्रा इस बदलाव की साक्षी रही है कि देश कैसे समानता और सम्रस्ता को प्रात्विक्ता दे रहा है आज आदी के बाद 75 वर्षों में पहली बाद देश का नेत्रुत्वा एक आदिवासी के हाथ में है पहली बाद एक आदिवासी महिला राष्पती जी के रूप में सर्वोच पत पर भारत का गवरो बढ़ा रही है पहली बाद आज देश में आदिवासी इत्यास को इतनी पहचान मिल रही है हम सब जानते हैं कि देश की आजादी के लड़ाई में हमारे जन जाती है समाज के उनका कितना बड़ा योगदान रहा है कितनी बड़ी भूमिका निवाई थी लेकिन देश दसकों तक इतियास के उन स्वर्णिम अध्यायों पर वीर विरांग नाओं के उन बलिदानों पर परदा डालने के प्रयास होते हैं अब हमरुत महोचों में देश ने अतित के उन भूले बिसरे अध्यायों को देश के सामने लाने का बिड़ा उठाया है पहली बार देश ने भगवान बुर्षा मुंडा की जन्म जैंती पर जन जातिये गौरव दिवस मनाने की शुरुवात की है पहली बार अलग-अलग राज्यों में आदिवासी स्वतंतरता सेनानी मुज्यम कोले जा रहे है पिछले साली मुझे जारखन के राची में भगवान बिर्सा मुंडा को सबर्वित मुज्यम के लोकारपन का आउसर मिला था ये देश में पहली बार हो रहा है लेकिन इसकी छात आने वाली कई पीडियों में दिखाई देगी ये प्रेणा देश को कई सद्यों तक दिशा देगी ताथियों हमें हमारे अतीद को सहजना है वर्तमान में करते वे भावना को सिखर पर ले जाना है और भविश के सपनों को साकार करके ही रहना है आदी महोतसव जैसे आयोजन इस संकल्प को आगे बढ़ाने का एक मजबुत माज्यम है हमें इसी एक अभियान एक अभियान के रूप पे आगे बढ़ाना है एक जनांदोलन बनाना है ऐसे आयोजन अलग अलग राज्यों में भी जादा से जादा होने चाहिए साथियों इस वर्ष पुरा विश्व भारत की पहल पर इंटरनेशनल मिलेट येर भी मना रहा है मिलेट्स जिसे आम आमतोर भाशा में मोटे अनाथ के रुप में जानते हैं और सदियों से हमारे स्वास्त के मूल में ये मोटा अनाथ था और हमारे अधिवासी भाई में के खान पान का वो प्रमुख हिस्सा हो रहा है अब भारत ने ये मोटा अनाथ जो एक प्रकार से सुपर फूड है इस सुपर फूड को स्री अन्ड की पहचान दी है जैसे स्री अन्ड बाजरा, स्री अन्ड ज्वार, स्री अन्ड रागी ऐसे कितने ही नाम है यहां के महोसों के फूर्स्टॉल पर भी हमें श्री अन्ड का स्वात और सुगन देखे दे को मिल रही है हमें आधिवासी छेत्रों के स्री अन्ड का भी जादा से जादा प्रचार पशार करना है इसमें लोगों को स्वास्त्रकार राप्त होगा ही आदिवासित किधानों की आई भी बढ़ेगी मुझे बरोसा है अपने इन प्रयासों से हम साथ मिलकर विश्षीद भारत के सपने को साकार करेंगे और जब मैं आज मंत्राले ने दिल्ली में इतना बड़ा आयोजन किया है देश भर के हमारे आदिवासि भाईवेंग अनेक विवितदा पुर्ण चीजे बना करके यहां लाए हैं खास करके खेत में उत्पादन उत्तम चीजें यहां लेकर के आए हैं मैं दिल्ली वासियों को हर्याना के नदी के गुरुग्राम वगेरे इलाके के लोगों को उत्तर प्रदेश के नोएडा गाजियाबाद के लोगों को आज यहां से सारवजनी ग्रुप से आग्रह करता हूं जरह दिल्ली वासियों को विशेस आग्रह करता हूं कि आप बड़ी तानराज में आईए आने वाले कुछ दिन ये मेला खुला रहने वाला है आप देखिए दूर सुदूर जंगलों में इस देश की कैसी कैसी ताकतें देश का भविश्य बना रही है जो लोग हेल्ज कॉंसियफ है जो डाइनिंग टेबल की हर चीज में बहुत ही सतर्क है विशेश करके ऐसी माताओं बहनों से पर आग रहे हैं का आप आईए हमारे जंगलों की जो पैदावरे हैं वो शारीक पोषण के लिए कितनी सम्रुद्ध है आप देखिए आपको लगेगा और भविश में आप लगा आतार वहीं से बंगवाएंगे अब जैसे यहां हमारे नौर्थ इसकी हल्दी है खास करके हमारे मेगाले से उसके अंदर जो न्यूट्रेशनल वैल्यूज है वैसी हल्दी शायद दुनिया में कहीं नहीं है अब जब लेटते हैं पता चलता है तो रखता है हाँ अब हमारे कीचल में यही हल्दी हम उप्योग करेंगे और इसलिए मेरा विशेद आग रहे हैं दिल्ली हर्याना और उत्तर प्रदेश के जो इलाके यहां पास-पास में हैं वो यहां आए और मैं तो चाहूंगा दिल्ली दम दिखाएं कि मेरे आदिवासी भाईवें जो चीजे ले ल एक नया उत्सा मिलेगा हमें एक संतोस मिलेगा आईए हम मिल करके इस आदी महोत्तों को चीरस्मर्णिय बना दे यादगार बना दे बहुत सफल बना करके रखें आप सबको मेरी तरफ से बहुत-बहुत शुप कामरा है बहुत-बहुत धन्यवाद देवियो सजनों आईए हम सब अपने अपने स्थान पर खड़े होकर करतल ध्वनी से माननीय प्रधान मंत्री महोदे का आभार वेक्त करें उनके स्नेह के लिए उनकी प्रेणा के लिए उनके उस नत्रत्व के लिए जो देश भर के जनजाती समदाय के भायों बहनों के जी